बड़ी कबर आपको बता दे व्यापारी का शव मिलने से उन्नाव में हरका मच गया है एक 11 दिरों से लापता था व्यापारी हत्या कर शव को नदी में फेकने के आशंकर जिताई जा रही है शव को पोस्ट मॉटम के लिए भेश दिया गया है फतेपुर 84 खाना शेतर का ये मामला सामने आ रहा है उन्नाव से बड़ी कबर आ रही है जहाँ पर व्यापारी का शव मिलने से इलाके में खलबली मच गई है हरकम मचा हुआ है एक ग्यारा दिरों से ये उन्नाव का व्यापारी लापता बताया जा रहा था हत्या कर शव को नदी में फेकने के आशंकर ज़ताई जा रही है इस वक्त आपको बता दे कि पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्त मौटम के लिए भेज दिया है पतेपुर्ट 84 खाना शेत्र का ये मामला बताया जा रहा है बड़ी कबर रुनाव से व्यापारी का शव मिलने से हरकम बचा हुआ है ज्याद जानकारी के लिए सीधा रुक करेंगे हमारे सम्माद आता अश्वरी का अश्वरी क्या जानकारी मिल पा रही है 11 दिनों से व्यापारी का व्यापारी लापता था अचानक से शव मिलता है इसके बाद में पुली तरिके से पुलिस स्टी में डूड़ने थी कल आपको बता दें कि परमेश्वर मंदिर कलन्यारी नदी में इसका सब मिला जिसके बाद मौके पर टीमें पहुंची और पोस्माटम के लिए बेजा जा चुका है अश्वनी परिजनों का क्या कुछ कहना है क्योंकि खबर ये भी सामने आ रही है कि हत्या के आशंका जदाई जा रही है हत्या कर्शक को नाली में फेक दिया गया था जिनके ओपर वो आरोप लगा रहे हैं